नमस्कार कैसेकरे.com से मैं हूँ गोगी और आपकी हाँ पर हर प्रोब्लम सॉल होगी यह जो डिवाइस है इसके बारे में बात हम लोग खास इसी बारे में बात करने वाले हैं कि आप अपने फॉन के साथ इसको जब वो सेट अप कैसे कर सकते हैं आसानी से बहुत आसान तरीका है पूरी वीडियो देखिएगा आपको पूरी जानकरी देने वाले हैं सबसे पहले रिक्वेस्ट आपसे वीडियो को लाइक कर दो क्योंकि हम आपके लिए बहुत खास जान करिए यह और चैनल को सब्सक्राइबर के खंटी दे बालो ताकि ऐसी वीडियो और मिलते हैं अभी अमेजन का अलेक्सा अ अप तो फट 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 डाउड दाउड कर लीजिए और उसके बाद आपको मिलते हैं फ़ौन के अंदर सबसे पहले आप जब उसके बाद आपको जब वो इसको कर लेना है plug-in देखिए setup करने के लिए सबसे पैदे आपको यह जब वो एप है उसको download कर लेना है और उसको कर देना है power plug-in तो power plug-in कर देते हैं हम लोग और light जब वो एक ring light start हो जाएगी यह वाली ring light start होना ज़रूरी है otherwise आप setup नहीं कर पाएंगे यह काफी ज़रूरी चीज है आपको यह भी जब वो कहेगा कि आप setup के लिए ready है तो आप जब Amazon के Alexa एप को open कीजिए जैसे open करते कुछ इस तरह के options आपके सामने आते हैं आपको sign in यानि अपने account में login करने के लिए कहा जाता है तो आप अपने account की detail email letters या mobile number डाल दीजिए पासवर्ड में डाल दीजिए ओके यह साउंड आ रही है यह हमारा echo date से ही आ रहा है तो echo dot थोड़ी echo तो करता ही है तो यहाँ पर अपनी account detail डाल करके password डाल करके तो यहाँ पर अपना password डाल करके sign in कर लीजिए account में sign in करने के बाद कुछ इस तरह के options आपके सामने आते हैं दिखाए जाता है अल्टारी मीडिया talk to your phone क्योंकि मेरे phone में भी अलग सा है तो यहाँ पर आपको दिखा दिया जाता है आप कर दीजिए continue पर click और यह दिखे मेरी permissions मांगे जारी है phone की तो आप phone वाली permission अगर आप वाले में मांगे तो आप दे दीजिएगा अलो करतीजी जो भी चीज़े हैं वो सारी फिर continue पर click कर देए भासा का आप यहाँ पर चुनाव कर सकते हैं Hindi या या English है आप continue पर click कर देजिए अभी आप देख सकते हैं आपके समने start training voice तो आप यह training कर सकते हैं continue पर click करना है नीचे की तरफ और continue पर click कर दीजिए अलेक्षा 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 यह training ली जा रही है आपकी अलेक्षा तो देखिए आपकी voice को जो हो recognize कर दिया गया है आप यहां पर finish कर सकते हैं यहां पर आसानी से अलेक्षा अलेक्षा यह देखिए सारी dots उपर वाले टिक हो जाती है जब आलेक्षा आलेक्षा आप करते रहते हैं और hands-free mode में चला जाता है तो यह आपका phone hands-free mode में चला गया है लेकिन हमारे को यह वाला जबू करना है I want to respond to my phone is locked no no thanks तो यहां पर देखिए आप कर सकते हैं यहां पर आपको अपना नाम का चुनाव करना होता है जो भी आपका नाम है वो तो मैं जो चुनाव कर लेता हूं और आपसे पूछे जाता है confirm your name तो आप अपना नेम जो वो सई से सेट अप कर लीजिएगा और continue पर क्लिक कर दीजिए जैसे आपका नाम जो वो सेट अप हो जाता है देखिए गिव परमिशन की लिए मंगा जाता है तो आप प्रमिशन दे दीजिए को यहां पर जो भी परमिशन हो वो सारी कि सारी परमिशन आपको दे देनी है और echo dot can be set up तो यहां पर देखिए YouTube और Wi-Fi जो वो अच्छे से connected होना चाहिए setup होना चाहिए अब ही जो हमारा Wi-Fi को NetTrack को सर्च किया जा रहा है हमारा Wi-Fi NetTrack कौन सा है वो चूज कर सकते हम लोग यहां से यह है तो यह चूज कर लेते हैं इंटर password खा जाता है तो password जो है वो आपको अपने Wi-Fi वाला इंटर कर चाहिए और यहां पर जब वो डिवाइस जब वो connected भी होनी चाहिए तो यह आपके इंटरनेट के साथ connect करने के कोशिज की जा रही है इसको साउंड कर दिया मतलब कि यह connect हो चुका है सुन सकते हैं आप echo dot is now connected and ready आप क्लिक कर दिजिए continue पर जैसे आप continue पर क्लिक करते हैं तो पूशे चाहता है कि आपकी यह कहां पर है तो जिस जिगेंपर आपकी है यह उस जिगेंगे डाल दीजीगा तो मैं जब वो इसका डाल द या लॉंज बाथरूम है टोइलेट कहां पर हो सकता है तो कहां पर भी कर सकते हैं मैं जब वो इसको गार्डन में क्लिक कर देता हूं तो गार्डन के लिए गार्डन का नहीं मैं इसको काट करके यहां पर लिख देता हूं working area working area और क्लिक कर दीजिए मैंने working area डाल दिया है यहां पर अपना नाम आप fix भी डाल सकते हैं यहां से search तो आपको पता यह करी चकते हैं आप content पर क्लिक कर दीजिए area डाल करके सुरी जो नाम चाहते हैं वो या फिर जो चूज करना चाहते हैं वो चूज करके अभी device हमारी जो रेडी है बिल्कुल और यहां पर जब डिवाइस को जाकर के devices भी set कर सकते हैं तो आप add भी क्लिक कर दीजिए और यहां पर देख सकते हैं आप कौन से कौन से हैं तो all devices working area मे दिखा रहा है आपको तो यहां पर device को और add करने के लिए add device और echo smart home और accessories आप देख सकते हैं तो अपने phone के साथ भी इसको connect कर सकते हैं जो इसमें play करेंगे music आप वो यहां से जब वो play कर सकते हैं असानी से अब light bulb वगरा आपको setup करने हैं तो कैसे कैसे कौन से कौन से हैं वो me home को enable करने का option मिलेगा तो enable करना है आपको यहां पर और आपको लेगर के जाया जाता है आपके account में तो यहां पर आपको अपने account में login कर लेना है तो मैं अभी login कर लेता हूँ ला जाता है और देखिए आपके सामने पूरा access दे दिया जाता है हमारे को उस account में और कर दीज ये सारी devices को discover कर लिया जाता है और उसके बाद हम लोग उसको आसानी से setup कर सकते हैं कोई खास problem वाली बात नहीं है देखिए दो device founded दिखा गया है तो दो device जो वो हमारी me वाली app के अंदर थी तो हम लोग जो जहां से choose कर सकते हैं बाकी app है तो भी जो वह आप use कर सकते हैं देख ग्रूप और working area तो यह देखिए आपके light add हो चुके continue और आप setup यह light भी setup कर सकते हैं और ग्रूप में कर दीजिए working area वले में ही कर दीजिए और continue पर click कर दीजिए continue continue done अब देखिए हमारी lights जब वो आ चुके हैं यहां पर on off के options यहां पर भी आ चुके हैं अलग सा switch on bathroom light तो में तो दोस्तों आप लोग जान पाए एग्जा को setup कैसे कर सकते हैं अगर जानकर अच्छे लेगी like करना वीडियो को share करना दोस्तों के साथ और चैनल को subscribe करके घंटी तो जुरू दबाईए ताकि ऐसी videos और मिलती रहें